हेलो स्टूडेंट, आज हम किरातार्जुनीयम् महाकाव्य के प्रथम सर्ग के पद्य संख्या छः, सात व आठ का अध्ययन करेंगे। पद्य संख्या छः इस प्रकार है। निसर्ग दुर्बोधम अबोध विकल्वः क्व भूपतीनां चरितं क्व जन्तवः। तवा अनुभावो अयं वेदी यन्मया निगूढ़ तत्वं नैवात्म विद्विषाम। यहाँ वनेचर जो गुप्तचर के वेश में दुर्योधन की राज व्यवस्था जानने के लिए गया था, वह पुनः वापस आकर युधिष्ठिर के समक्ष अपना वक्तव्य देता है, अपने विचार व्यक्त करता है। तो वह सबसे पहले युधिष्ठिर से कहता है कि निसर्ग दुर्बोधम, निसर्ग का स्वभाव से ही, निसर्ग स्वभाव से ही दुर्बोधम समझ में न आने वाला, स्वभाव से ही समझ में न आने वाला, भूपति नाम चरितम, राजाओं का चरित्र। राजाओं का चरित्र कैसा है? जो स्वभाव से ही समझ में नहीं आता है। तो निसर्ग दुर्बोधम भूपति नाम चरितम क्व, स्वभाव से ही समझ में नहीं आने वाले राजाओं का चरित्र कहाँ। अबोध विकल्वाहा, अज्ञान, अबोध बोलते अज्ञान को, अज्ञान के कारण विकलवा व्याकुल हुए, अज्ञान से व्याकुल बने हुए जंतवः क्व, कहाँ हम जैसे जंतु, कहाँ तो आप राजा और कहाँ हम जैसे तुच्छ बुद्धि के जंतु। तो निसर्ग दुर्बोधम स्वभाव से ही समझ में नहीं आने वाला राजाओं का चरित्र कहाँ और क्व कहाँ अबोध विकलवा अज्ञान से व्याकुल बने हुए जंतवः जंतुओं का चरित्र, अर्थात इन दोनों में महान अंतर है। मया मेरे द्वारा, विदिशाम शत्रुओं के, मेरे द्वारा शत्रुओं के निगूढ़ तत्वम, गूढ़ तत्व को, रहस्य को, गूढ़ बोलते हैं रहस्य को, रहस्य को नए वर्तमान राजनीति को समझ सका हूँ। मेरे द्वारा शत्रुओं के रहस्य को नए वर्तमान राजनीति के मार्ग से समझा है। यत अवेदी जो जाना है, यत जो अवेदी जाना है, अयम तव अनुभाव। यह सब अयम यानी यह, तव यानी तुम्हारा ही, हे युधिष्ठिर, हे राजा, ये तुम्हारा ही अनुभाव कृपा है, प्रभाव है, यह आपकी ही प्रभाव है। क्योंकि मुझ जैसे तुच्छ बुद्धि के मनुष्य के द्वारा इस प्रकार की राज व्यवस्था को जानना मुश्किल है, लेकिन मैं जो थोड़ा बहुत भी जान पाया हूँ वह सब महाराज आपके प्रभाव से ही जान पाया हूँ। तो दोबारा फिर देखें, निसर्ग दुर्बोधम स्वभाव से ही समझ में नहीं आने वाला, क्व चरितम कहाँ तो राजाओं का चरित्र, भूपति नाम राजाओं का चरित्र कहाँ, अबोध विकल्वा और कहाँ अज्ञान से व्याकुल हुए हम जैसे जंतुओं का चरित्र। अतः मया मेरे द्वारा विद्विषाम शत्रुओं का निगूढ़ तत्व जो रहस्य है, नए वर्तमान वो राजनीति का मार्ग है, यद अवेदी जो मेरे द्वारा जाना गया है, अयम तव अनुभव, यह सब आपका ही कृपा है, यह सब आपकी ही कृपा है। यह पद्य संख्या छह है, इसमें वही विशेष में वंशस्थ छंद है और वनेचर यहाँ अपने आप को तुच्छ बताकर जो कुछ भी उसने जाना है सब में महाराज का अनुभव मानकर बताया गया है कि ये सब युधिष्ठिर के प्रभाव से ही मैं जान पाया हूँ। पद्य संख्या सात देखिए। विशंक मानो भवतः पराभवम, विशंक मानो भवतः पराभवम नृपासनस्थो अपि वनाधिवासिनः दूरोदर छद्म अजिताम समीहते नयन जेतुम जगति सुयोधन। अब वनेचर महाराज युधिष्ठिर के समक्ष दुर्योधन की राजव्यवस्था का वर्णन करते हुए कहता है कि विशंक मानो भवत पराभवम, भवत यानी आपसे, पराभवम पराजय की, विशंक मान आशंका रखते हुए, आपसे यानी कि युधिष्ठिर से पराभव की आशंका करते हुए सुयोधन दुर्योधन निरपासनस्थ अपि राजा के आसन पर स्थित होने पर भी, वन व, अब आप कैसे है, वनाधिवासी न वन में निवास करने वाले। राजा तो कहाँ है, दुर्योधन तो राज सिंहासन पर बैठा हुआ है और आप कहाँ हैं, आप वन में निवास कर रहे हैं। तो इसका अन्वय देखेंगे। निरपासनस्थ राज सिंहासन पर बैठा हुआ भी, अपि यानी भी, राज सिंहासन पर बैठा हुआ दुर्योधन भी वन अधिवासी न, वन में निवास करने वाले, वन में निवास करने वाले, भवतः आपसे पराभवम पराजय के विशंकमान आशंका रखते हुए, आपसे पराजय की आशंका रखते हुए सुयोधन दुर्योधन दूरो उदर छद्म जीताम, जुए में छल से जीती हुई, जुए में छल से, छद्म यानी छल से, जीताम जीती हुई, जगतीम पृथ्वी को, राज्य को, जुए में छल से जीते हुए राज्य को, नयन नीति से जेतुम जीतना समीहते चाहता है। यह हम सबको ज्ञात है कि दुर्योधन ने युधिष्ठिर से जुए में राज्य छीना था। अब दुर्योधन क्या चाहता है कि मैंने वहां तो छल से जीता है, अब मैं इससे क्या करूं, नए अर्थात नीति से इस राज्य को जीतूं। तो यहाँ पर वनेचर कहता है युधिष्ठिर से कि हे महाराज, दुर्योधन भले ही कहाँ है, राजा के आसन पर स्थित है। दुर्योधन भले ही राजा के आसन पर स्थित है, फिर भी वह आपसे पराजय की आशंका रखता हुआ जुए में जीती हुई पृथ्वी को, राज्य को नए नीति के द्वारा जीतने की इच्छा रखता है। यहाँ पर एक बार पुनः इसका अन्वय करेंगे। निर्वासनस्थः अपि वन अधिवासिनः भवतः पराभवं विशंकमानः सुयोधन दुरोदरच्छद्म जीतां जगतीं नयन जेतुम समीहते। निर्वासनस्थ राजा के आसन पर स्थित होते हुए भी, राज सिंहासन पर स्थित होते हुए भी, वनाधिवासिनः वन में निवास करने वाले, भवतः आपसे, युधिष्ठिर से, पराभवम पराजय की विशंकमान आशंका रखता हुआ सुयोधन दुर्योधन दूरोदर छद्म जीताम जुए में छल से जीती हुई, दुरोदर जुए में कपट पास से, दुरोदर कपट पास या जुए से, छद्म जीताम छल से जीती हुई, जगतीम पृथ्वी को या राज्य को, नयन नीति से जेतुम जीतने की समीहते इच्छा रखता है। तो यहाँ पर भी पुनः वही विशेष में वंशस्थ छंद है और अब दुर्योधन जुए से जीते हुए राज्य को प्रजा के समक्ष नीति से जीतना चाहता है। इसके विषय में वनेचर ने युधिष्ठिर को बताया है। अग्रिम पद्य है आठवां, वह देखिए।
तथापि जिह्य स भवत जिगीषया तनोति शुभ्रम गुण संपदाम यशः। समुन्नयन भूतिम अनार्य संगमाद वरम विरोधो अपि समम महात्म भी ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट श्लोक है और प्रश्न पत्र में आता रहता है। इसकी व्याख्या और व्याख्या नहीं तो इसके नीचे की जो सूक्ति है, इसके विषय में भी यदा कदा प्रश्न पत्र में पूछा जाता है। तो सबसे पहले इसका अन्वय देखिए। तथापि फिर भी वनेचरी कह रहा है, तथापि फिर भी जिह्य कुटिल कुटिल कौन है? दुर्योधन। सह वह दुर्योधन। फिर भी वह दुर्योधन भवत जिगीषया आपको जीतने की इच्छा से, आपको भवत यानी आपको जिगीषया जीतने की इच्छा से। गुण संपदा, गुणों की संपदा में शुभ्रम यश तनोती। शुभ यश का विस्तार कर रहा है, अपने उज्जवल यश का विस्तार कर रहा है। तो दोबारा फिर देखिए, तथापि फिर भी जिह्व कुटिल सह वह दुर्योधन, फिर भी वह कुटिल दुर्योधन भवत जिगीषया आपको जीतने की इच्छा से, आपको जीतने की इच्छा से। गुण संपदा, उदारता, दया आदि गुणों की संपत्ति के द्वारा, गुण संपदा, उदारता, दया आदि गुण संपत्ति के द्वारा शुभ्रम यश अपने शुभ, अपने उज्जवल यश को तनोती फैला रहा है, अपने उज्जवल यश को फैला रहा है। भूतिम उन्नयन कल्याण को करता हुआ, ऐश्वर्य को बढ़ाता हुआ, अनार्य संगमात दुर्जन पुरुषों की अपेक्षा, अनार्य यानी दुर्जन, संगमात संगम की अपेक्षा, अनार्य की संगम की अपेक्षा, महात्मा भी साथ विरोध भी वरम श्रेष्ठ है। एक बार पुनः देखेंगे इसको। तथापि फिर भी जिह्व कुटिल सह वह दुर्योधन, फिर भी कुटिल वह दुर्योधन भवत जिगीषया आपको जीतने की इच्छा से। गुण संपदा, दया, उदारता आदि गुणों की संपदा के द्वारा, दया, उदारता आदि गुणों की संपदा के द्वारा शुभ्रम यश उज्जवल यश को तनोती फैला रहा है, अपने उज्जवल यश को फैला रहा है। किसके द्वारा? दया, उदारता आदि गुणों के द्वारा। क्योंकि भूतिम समुन्नयन, ऐश्वर्य को बढ़ाते हुए, क्योंकि ऐश्वर्य को बढ़ाते हुए, भूतिम यानी कल्याण को, उन्नयन यानी बढ़ाते हुए, तो कल्याण को बढ़ाते हुए अनार्य संगमात दुर्जन पुरुष की संगति की अपेक्षा, अनार्य दुर्जन संगमात पुरुष की संगति की अपेक्षा महात्मा भी महात्मान के साथ, महात्मा पुरुषों के साथ, समा यानी साथ, महात्मा भी महान पुरुषों के साथ विरोध अपि वरम, विरोध भी क्या है, श्रेष्ठ है। इसलिए भले ही वह विरोध कर रहा हो महान पुरुषों के साथ, फिर भी वह अपने गुणों के द्वारा क्या कर रहा है, अपने उज्जवल यश को चारों दिशाओं में फैला रहा है। वनेचर ने पहले भी कहा था कि दुर्योधन नीति से राज्य को जीतना चाहता है। पहले उसने राज्य छल कपट से जीता था, अब उस राज्य को वह नीति से जीना, जीतना चाहता है। आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में हम पद्य संख्या नौ, दस व ग्यारह का अध्ययन करेंगे। इति क्षमा।